आज हम बनाएँगे बहुत ही अच्छे snacks. ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे बनते हैं और बहुत जल्दी बनते हैं। 10 मिनट में बनकर रेडी हो जाते हैं। मीडियम हाई फ्लेम पर बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं। एक मिनट में फ्राई होकर निकल जाते हैं। बहुत ही easyrecipe है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। और सबसे ज़्यादा अच्छी बात यह है कि इसकी तैयारी आप एक दिन पहले भी करके छोड़ सकते हैं फ्रिज में स्टोर करके।
Hello friends, welcome to my kitchen. Teena kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले हम लेंगे एक टुकड़ा अदरक, सात से आठ कली लहसुन, चार हरी मिर्ची। सबका हमें पेस्ट रेडी करना है। ये देखिए, मैंने यहाँ ग्राइंड करके एक दरदरा पेस्ट रेडी कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब मैंने यहाँ लिए हैं मीडियम साइज़ के पाँच आलू। आलू को मैंने यहाँ बॉईल कर लिया है। बॉईल किए हुए आलू को हमें छीलना है। आलू को छील के हमें इसे कद्दूकस करना है। आप चाहे तो इसे मैश कर सकते हैं, हाथों से मैश कर सकते हैं, मैसर से मैश कर सकते हैं। मैं इसे इस तरह से ग्रेट कर रही हूँ आलू को। आलू को ग्रेट करने का एक फ़ायदा है कि जब हम कोई फिलिंग रेडी करते हैं, मिक्सचर बनाते हैं, तो एक समान बनती है। इसमें आलू की गांठें नहीं रहती है, इसमें आलू की बिल्कुल भी गांठें नहीं रहती, इसलिए मैं इसे ग्रेट कर रही हूँ। बहुत ही अच्छी फिलिंग हमारी बनकर रेडी होती है इस तरह से। मैंने यहाँ सभी आलू को ग्रेट कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब लेंगे हम एक कप पोहा, थिक पोहा, जो रेगुलर पोहा बनाते हैं वही पोहा हमें लेना है। एक कप पोहा को मैंने यहाँ बाउल में डाल लिया है और इसे हमें तीन से चार बार साफ़ पानी से वॉश करना है। इसे हम अच्छे से साफ़ पानी से वॉश कर लेंगे। मैंने यहाँ पोहे को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसे हम दो मिनट के लिए थोड़ा पानी डाल के भिगा के छोड़ देते हैं। ये देखिए, पोहा हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। इसका जो एक्स्ट्रा पानी बचा है वो हम अच्छे से निकाल देते हैं, छान देते हैं। एक बड़ा बाउल लेंगे, इसमें हम डालेंगे जो आलू हमने ग्रेट करके रखे हैं, आलू हम इसमें डाल लेंगे। आलू डालने के बाद हमें इसमें डालना है गाजर। गाजर को मैं यहाँ कद्दूकस करके ले रही हूँ। हाफ कप हमें गाजर लेनी है। गाजर को कद्दूकस करके लें। अब डालेंगे इसमें जो पोहा हमने रखा है भिगो के, वो हम इसमें डाल देंगे। इसका पानी मैंने निकाल दिया था। हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन का पेस्ट भी हम इसमें डाल देंगे। ब्रेड क्रम्स डालना है हमें एक कप। एक कप मैंने यहाँ ब्रेड क्रम्स लिया है। चिली फ्लेक्स डालेंगे हम वन टी एस पी, एक चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चम्मच लेंगे पिज़्ज़ा ओरेगेनो स्पाइस मिक्स, दो चम्मच लेंगे वाइट तिल। वाइट तिल हमें दो चम्मच लेना है। एक चम्मच लेंगे शुगर। सॉल्ट डालेंगे हम टेस्ट के अनुसार, नमक हमें स्वादानुसार डालना है। एक चम्मच डालना है हमें dark soya sauce. Red chilli sauce डालेंगे एक चम्मच। आप इसकी जगह अगर रेड चिली सॉस नहीं है तो आप ग्रीन चिली सॉस भी इसमें डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है, हाथों से मिक्स करके अच्छे से डो रेडी करेंगे। ये देखिए मिक्सचर हमारा अच्छा तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। इसमें पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है।
इसे आप किसी भी शेप में बना सकते हैं। मैं यहाँ लंबाई में रोल कर रही हूँ। ये देखिए, लंबाई में रोल करके इस तरह से हम सभी को बनाकर रेडी कर लेंगे। मैंने यहाँ प्लेट में सभी को बना के रेडी कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब लेंगे हम एक कप कॉर्नफ्लेक्स, जो हम दूध में डाल के खाते हैं कॉर्नफ्लेक्स। इसे हमें ग्राइंड करके पाउडर बनाना है। ये देखिए, कॉर्नफ्लेक्स को मैंने यहाँ पाउडर बना लिया है। अब जो रोल हमने बना के रखे हैं पोहे के, एक एक रोल करके हमें इसे अच्छे से इसमें लपेटना है। ये इतनी easyrecipe है, आप झटपट बना सकते हैं। इसे आप फ्रीजर में एक दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। जब मन चाहे इसे डीप फ्राई करके खा सकते हैं। इसे आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत इजी है, इसका कोई घोल नहीं बनाना, कुछ भी नहीं करना। बहुत ही अच्छी तरह से बनते हैं, बहुत ही कुरकुरे। ये देखिए, सभी को मैंने यहाँ लपेट लिया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे दिख रहे हैं। जब भी कोई मेहमान आ जाए या बच्चों के टिफ़िन में डालना है, झटपट तैयारी करने की बजाय आप एक दिन पहले इसके तैयारी करके रख सकते हैं। इस तरह से बना लीजिए और जीप बैग में डाल के आप फ्रिज में या फ्रीजर में रख सकते हैं। और जब भी आपको फ्राई करना हो तो थोड़ी देर पहले आप इसे बाहर निकाल लीजिए और डीप फ्राई करके निकाल लीजिए। डीप फ्राई करना है तेल को हमें अच्छे से गर्म करके, तेल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म होना चाहिए। मीडियम हाई फ्लेम पर ही हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने में बहुत ही ज़्यादा कम वक्त लगता है, इसे फ्राई करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। जैसे ही हम डालेंगे गरम तेल में, गरम तेल में झटपट ये फ्राई हो जाते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से। ये देखिए, फ्राई होना शुरू हो गया है। मैंने यहाँ गैस की फ्लेम को हाई रखा था, बीच में थोड़ा मीडियम कर लिया है। ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई होना शुरू हो गया है। इसमें गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें अच्छे से पलट पलट कर इसे फ्राई करना है। बीच बीच में आप गैस की फ्लेम को मीडियम हाई कर लीजिए और फ्राई कीजिए। बहुत ही अच्छे बनते हैं और बहुत कम समय में सबको बहुत पसंद आएंगे, बहुत ही टेस्टी बनते हैं इस तरह से। ये देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है, इसे हम बाहर निकालते हैं। इसी तरह से हम सभी को फ्राई करके निकाल लेंगे। इस पर फ्राई करने के लिए हम और डाल देते हैं। तीन से चार रोल हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से फ्राई करके सभी को निकाल लेते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे बने हैं। ये देखिए कितने अच्छे दिख रहे हैं, बाहर से बहुत ही कुरकुरे, अंदर से सॉफ्ट, बहुत ही अच्छे snacks बनते हैं ये। इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे आप टमाटो सॉस या ग्रीन चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कर लें न्यू मोर रेसिपीज के लिए। हम जल्द एक न्यू recipe के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।